सागर शहर के सदर बाजार इलाके में शनिवार देर शाम दो अलग अलग समुदाई के युवकों के बीच में विवाद हो गया जिसमें वर्ग विशिश के युवकों ने दूसरे समुदाई के युवकों को बुरी तरह से पीट दिया केंट पुलिस ने एहतियातन भीड भाड़ वाले सदर बाजार श्वीत्र को बंद करा दिया इसके बाद प्रभावित वर्ग के युवक और अन्य सामाजिक धार्मिक संगठन के लोग केंट थाने पहुँच गए पुलिस के नुसार मामला पुर्णता नियंतरण में है संबंधितों पर उचित कानूनी कारवाई की जा रही है इदर चर्चाओं के अनुसार दोनों पक्षों के बीच कोई पुराने लिन दिन का विवाद था जबकि आहत युवको का कहना था कि हम लोग सदर बाजार में हलचट पर्व की पूजन सामगरी की दुकान लगाए थे तब ही दूसरे वर्ग के युवक आए और हम लोगों ने बैठकी के नाम पर अवैद वसूली करने लगे ताजा घटनकरम की जैसे ही कैंट पुलिस को खबर मिली तो मौके पर ततकाल पुलिस टीम रवाना हो गई हालात का कोई भी तबका बीजा फाइदा नहीं उठा ले इसलिए सबसे पहले बाजार बंद करा कर लोगों से भीड को तितर मितर किया गया इसके बाद सदर के संकट मूचन बंदर विश्नो चौराहा समीत आसपास पुलिस करमी तैनात कर दिये गए कैंट थाना प्रभारी ने बताया कि विश्नो चौराहा के पास दो पक शापस में लड़ बैठे थे जिसकी बाद पुलिस मौके पर पहुँचे थी एस्तिती कंट्रोल में है कहीं कोई ऐसी बात नहीं है की बात बिगड़ जाए झाल झाल कोईश कहा कि अ कि विश्नो प्रभारी ने है कि विश्नो प्रभारी । हीरो हेफ डेलक्स सेलफ स्टार्ट माय आर्टियो बीमा सहीत चार हजार रुपए के बॉपपर डिसकाउंट के बाद अब 77,500 रुपए में आज ही अफिरो हेफ डेलक्स खरीदे